गुजरात में भारी बारिश के चलते पश्चिम रेलवे के वडोदरा मंडल पर ट्रैक पर पानी भर रहा है, जिससे रेलवे परिचालन बुरी तरह प्रभावित हुआ है। उत्तर पश्चिम रेलवे से चलने वाली 12 ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं, जिनमें जयपुर-बांद्रा टर्मिनस जैसी प्रमुख ट्रेनें भी शामिल है। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण ने जानकारी दी कि गुजरात में हो रही भारी बारिश के कारण वडोदरा मंडल के ब्रिज संख्या पाँच सौ इकसठ पर जलभराव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। यात्रियों की सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए रेलवे प्रशासन ने 21 ट्रेनों के रूट में बदलाव करने का निर्णय लिया है। इसके अलावा 12 ट्रेनें पूरी तरह से कैंसिल कर दी गई है और कुछ ट्रेनों को आंशिक रूप से रद्द कर दिया गया है। कैप्टन शशि किरण ने यह भी बताया कि जैसे ही ट्रैक से पानी का स्तर कम होगा, ट्रेनों का संचालन फिर से सामान्य कर दिया जाएगा। रेलवे प्रशासन स्थिति पर नजर बनाए हुए है और जल्द से जल्द ट्रैक को तैयार कर ट्रेन सेवाओं को बहाल करने का प्रयास कर रहा है। यात्रियों को हुई असुविधा के लिए खेद व्यक्त करते हुए उन्होंने सभी से रेलवे के निर्देशों का पालन करने और ताज़ा जानकारी के लिए रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट या हेल्पलाइन का उपयोग करने की अपील की है।